गुद मॉनिंग बच्चों आजम करने जा रहे हैं आपकी वोक्षीट नमबर 34 विशे गनित कक्षा साथ हमारी डेट 9 फरवरी के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वोक्षीट में हमें जो करना है उसमें हम सीखें के राश्यों की तुलना कैसे दो राश्यों की दो च 50% किसके बराबर होगा देखो 1000 का मतलब होता है multiply 50% प्रतीशत 50 बटे में 100 प्रतीशत मैंने आपको बताया ना एक बटे में 100 होता है या पर 2-0 से 2-0 कर जाती है तो क्या बचा आपका 500 बचा ठीक है तो first answer क्या जाएगा 500 ठीक है ए वाला हो गया first उसके बाद है दूसरा 1 by 2 1 by 2 किसके बराबर होगा इसमें से 100 प्रतीशत है तो 100 प्रतीशत मतलब 100 बटे 100 ये तो 1 आया है 1 बटे 2 तो नहीं आया है फिर देखो 75 प्रतीशत है 75 प्रतीशत मतलब 75 बटे में 100 ये तो 3 बटे 4 आया है 1 बटे 2 के बराबर तो नहीं आया ये भी नहीं होगा फिर देखो 50% है ठीक है तो 50 बटे में 100 कितना होता है यह होता है एक बटे दो जो किसके बराबर है ठीक है तो second का answer क्या आजाएगा एक बटे दो इसका answer आजाएगा D ठीक है second का क्या हो जाएगा D उसके बाद है third है 100 का 1 बटे 4 so क्या है सो का मतलब multiply एक बटे चार तो चार से सो कट जाता है कितने भी 25 पे तो क्या हो जाएगा थर्ड का 25 आंसर आजाएगा ठीक है थर्ड का क्या आंसर आजाएगा 25 उसके बाद है चोथा प्रशिन 0.75 0.75 पोइंट अटा दो नीचे क्या जाएगी 2 0 क्योंकि पोइंट के बाद 2 डिजिट है तो यह कितना हो गया इसको मैं 75 प्रतीशत लिख सकती हूँ एक बटे 100 क्या होता है प्रतीशत होता है तो इसको क्या हो जाएगा 75 प्रतीशत ठीक है उसके बाद है एक का प्रतीशत रूप सो प्रतीशत एक प्रतीशत मतलब आप इसको प्रतीशत में बदलोगे तो अगर आपने किसी समान को खरीदा है वो और यहां विक्रे मुल्या तो आपका तो फाइदा होगा ना तो क्या होगा लाब यहानी फाइदा हुआ तो लाब होगा और आप कैसे निकालते हैं पांच कितने काफ लाब हो आपको जो आपका पांच में से डाउट ना होगी कि वहाँ पे कौन सा किससे मिलाया तो बच्चों को पता नहीं चलता तो यहाँ पे मैंने उनको solve भी करके दिखाया हुआ है सो का 50 प्रश्र कैसे निकाला है उसका अंसर 500 आया है तो उसका उत्र क्या है एक बटे 2 किसके बराबर है और यहाँ पे उनके answers लिखे हुए तो जिन बच्चों को वहाँ से नहीं समझ आया तो डारेक्ट इस तरीके से आप अपनी कौपी में उतार सकते हैं यह आपके त्रीबुच का सम्बलम से अनुपात त्रीबुच का कितने है आपकी वो कितने है आपको कितने है देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा है त्रीबुच बारा है और सम्बलम कितने है देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नो दस ग संब्लम से संबलम से जिसका निकालना होता है वो उपर आपने in 10 Yes what से तीजम इसको परतीष्ट में निकालना है तो सो से गुना कर दो तो 12 से कितना आया सो प्रतीष्टीन अए आए तो क्या अंसर हो जायेगा और तो scrolling मंदल कला में सम चतुरूबज समानतर चतुरूज का प्रतीश्यत ग्याद किजी आप इसको सम चतुरूज भी मान सकते हो या फिर आप इसको समानतर पैरललोग्राम रोहम बस कुछ भी इसको मान सकते हो इसका प्रतीशत ज्याद करो ये दिखो बिटा ये जो आपका question है question 3 ये आपका अधूरा है ये आप इसमें जिसे English Medium की जो worksheet है उसके अनुसार अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें क्या इसने पूछा है कि आपकी total जो आपकी ये है ना आपको नीले वाले का निकालना है ये कितने है ये नीले वाले आपकी बारा है तो आपका answer कितना आएगा यहां से 12 बटे 36 गुना में 100 12 से 36 कट गया 3 पे 100 बटे 3 कितना होता है 33 एक बटे 3 परतीशत ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा 3rd question उसका बी पार्ट सही हैगा यह question आप यहां पे लिखे ना मंदल कला में सम चतरुबुच का प्रतीशत गयात कीजिए तो यहां पे आप क्या करो मंदल कला में नीले लिख लो यहां पी नीले सम चतरुबुच यह आपका मंदल कला भाई सू रुपे में भाई सू रुपे में खरी दी गई 1.500 रुपे में बेची गई तो लब यहां नी बताओ तो देखो 1.500 में आपने खरी दी थी लेकिन बेचा वेचा सिर्फ 1.500 में कितने का नुकसान होग किया माइनस कर दो सो रुपे का निकसान हुआ क्या हुआ लाबिया हानी तो लिखोगे हानी और यह पूछा है कितने की हानी हुई तो आप लिखोगे सो की हानी हुई और प्रतीशत में पूछा जाए तो प्रतीशत में सो की हानी हुई कुल कितने में से धाई सो में से इसको प्रतीशत में निकाल दो गुना करके तो आपका 40 प्रतीशत उत्तर आएगा ठीक है यह इंग्लिश वीडियो में प्रतीशत पूछा हुआ था इसलिए मैंने एक्स्प्रेइन किया है लेकिन आप में सिर्फ लाबिया हानी पूछा हुआ है तो आप क्या लिख दो कि क्य प्रतीशत किसे कुल से कुल जितनी आकरतिया है उनसे ठीक है तो समाना तर चतर कुछ कितनी है 36 है काउंट करके देखोगे ठीक है 36 है यहाँ पर दिया भी हुआ 36 है और कुल कितनी है टोल कुल 72 है प्रतीशत में निकालना है तो सो से गुना कर दो तो यह 36 एक वटे दो आया दो से शोक कर जाता है 50 प्रतीशत आया तो मतलब जो option C है वो क्प्रीट कैसे करना है लिखोगे मंडल कला में नीले यहाँ पर लिखोगे नीले नीले सम चतर बुझ समानतर चतर बुझ का प्रतीशत ग्यात कीजिए कुल कुल 36 समानतर चतर बुझ से उसका प्रतीशत निकालना है कुछ समानतर चतर बुझ से ठीक है कितने है चतर बुझ से हो जाएगा ठीक है नीले समानतर यहाँ से लिखना है कुल 36 समानतर चतर बुझ से आपको नीले चतर बुझ का सर्फ आपको प्रतीशत निकालना है हो गया उसके बाद चोहता पूरा करो, यहां पर यहां के बाद लिखना है, बताईए लाबिया हानी, इसके बाद लिखी कितने परतीशत हानी हुई, कितने परतीशत, कितने परतीशत लाबिया हानी हुई, ठीक है, लाबिया हानी दोनों लिखने आप जगे नहीं, इसलिए मैंने सिर सब्सक्राइब कितने प्रतीशत क्ल आकरतिए के कितने प्रतीशत है आकरति यह दिखा देती हूं। इसे आपका क्वेशन है। इस मैंने बोला भी अगर आइटिक नहीं समझ मैं आली तो आप वहां से डारेक्ट कर सकते हो। ठीक है तो यह हो गया आपकी सारे questions मैं फटा फट से आपको answers दिखा देती हूं यह आपका question number two का ठीक है first part question जो आपका second है उसका first second third उसके बाद यह fourth और fifth सारे solve कर चुके हैं ठीक है यह हो गया आपकी one two आपकी जो पूरी वोक्षिट है इसमें यही questions आज आपकी वोक्षिट में गिवन थी I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई है कोई भी doubt है पूरी वोक्षिट में तो comment section में आपको पूछ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को subscribe कर सक थैंक यू and have a great day